हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत में ब्रिटिश काल के शुरुआत के बारे में। 18वीं शताब्दी के मध्य में भारत में विभिन्न ऐतिहासिक ताकतें काम कर रही थी, जिसके परिणाम स्वरूप देश एक नई दिशा की ओर बढ़ा। कुछ इतिहासकार वर्ष 1740 को ब्रिटिश काल की शुरुआत के रूप में मानते हैं, जब यूरोप में ऑस्ट्रियाई उत्तराधिकारी के युद्ध के मद्देनजर भारत में सर्वोच्चता के लिए एंग्लो फ्रांसीसी संघर्ष शुरू हुआ था। कुछ लोग वर्ष सत्रह सौ सत्तावन को देखते हैं, जब अंग्रेजों ने प्लासी में बंगाल के नवाब को निर्धारित तिथि के रूप में हराया था। अभी भी सत्रह सौ इकसठ पानीपत की तीसरी लड़ाई का वर्ष, जब अहमद शाह अब्दाली द्वारा मराठों को पराजित किया गया था, को भारतीय इतिहास के शुरुआत के चेहरे के रूप में देखते हैं। हालांकि ऐसे सभी कालानुक्रमिक स्थल कुछ हद तक मनमानी है, क्योंकि उस समय के आसपास शुरू हुए राजनीतिक परिवर्तन को पूरा होने में लगभग 80 साल लगे। उदाहरण के लिए, जैसा कि हम सत्रह सौ इकसठ के बारे में सोचते हैं, अंग्रेजों के दिमाग में निश्चित रूप से आएगा प्लासी और फ्रेंच पर बंगाल के नवाब पर उनकी जीत के कारण। लेकिन हम पूरी तरह से मराठों के बारे में नहीं लिखेंगे और शायद हैदर की भावनाओं पर भी विचार करेंगे। वास्तव में यह भारतीय इतिहास का एक दौर था, जिसे हम वर्तमान में जो कुछ भी जानते हैं उसकी व्याख्या करना शायद एक गलती होगी। फिर भी जिन परिस्थितियों में ब्रिटिश सफल हुए वे स्पष्ट नहीं है और जिन कुछ बाधाओं का उन्होंने सामना किया वे एक गंभीर प्रकृति थी। यह विरोधाभास ही है जो भारत में साम्राज्य स्थापित करने में ब्रिटिश सफलता के कारणों को काफी रुचि का विषय बनाता है। तो ये थी कहानी भारत में ब्रिटिश काल की शुरुआत के बारे में। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।